चीज़ बनेगी उससे ज़रूर।
अच्छा कितने साल में इन सूढ़ों का रिपेयरिंग होना चाहिए?
अब ये हम इंजीनियर थोड़े हैं भाई साहब कि हम बताएँगे कितने दिन में होना चाहिए।
तो नहीं है तो बातों को समझा कीजिए।
नहीं तो वही समझ रहे हैं।
पत्थर का जो भी इमारत होता है उसका लाइफ साइकिल कम से कम हंड्रेड ईयर का होता है और हंड्रेड ईयर के अंदर अगर सूंड गिर जाए, दांत गिर जाए, मुंडी गिर जाए, और यहाँ तक कि इसमें चलिए कहीं भी जो है ना रेगुलर सेफ नहीं है। आप देखिए किसी भी पत्थर के ऊपर आप हाथ दिखाइए, ऐसे उंगली कीजिए और मैं बता देता हूं वो पत्थर जो है रिजेक्टेड, राजस्थान का सभी रिजेक्टेड पत्थर को लाके लगा दिया गया।
कहना चाह रहे हैं ना, उस सारी बातों को मैं समझ रहा हूँ और उससे।
हेलो दोस्तों, मेरा नाम है मोनिका वर्मा और आप सब देख रहे हैं Samta Awaaz TV. तो दोस्तों, जैसे कि आप सभी जो लोग जानते हैं कि उत्तर प्रदेश में इस वक्त चल रही हैं तैयारियां विधानसभा चुनाव की, जिसमें जब भी उत्तर प्रदेश चुनाव हो और कोई बहन जी के द्वारा बनाए गए जो अंबेडकर पार्क है लखनऊ में, जितने स्थल वहाँ ना जाए और उसकी आलोचना ना करे, ऐसा तो कभी हो ही नहीं सकता। तो इसी को, इसी परंपरा को जारी रखते हुए एक जो पत्रकार हैं जिनका नाम है मनीष कश्यप, तो मनीष कश्यप जी पहुंचते हैं लखनऊ में, लखनऊ के अंबेडकर पार्क में, जहाँ पे वो जाते हैं, जहाँ पे बहन कुमारी मायावती जी का और कांशीराम जी की जो मूर्तियाँ बनी है उसके ऊपर वो टिप्पणी करते हैं और कहते हैं कि उन्होंने वो कांशीराम जी को जानते हैं, लेकिन वो बहन कुमारी ये जो साथ में खड़ी इनको नहीं जानते, ना, ना जाने कौन है। उनके बड़ी आलोचना बड़े क्या कहें, उनको बहुत ही हास्य तरीके से वो मजाक बनाते हैं उनका और कहते हैं कि अच्छा अच्छा बहन जी कुमारी मायावती जी का है ये। तो बहन, इसका मतलब वो इतने बड़े पत्रकार होने के बावजूद ही शायद वो बहन कुमारी मायावती जी को नहीं जानते, ना उनकी मूर्ति को पहचान पाए। फिर उसके बाद तीन चार मिनट के बाद, वीडियो के बाद एक पल आता है जब वो कहते हैं, वो उन्होंने बहन कुमारी मायावती जी के पूरे कार्यकाल को बता दिया कि वो पहली बार वो तीन, तीन महीने के लिए बनी, फिर वो पाँच महीने बनी, फिर सात महीने के लिए बनी, फिर वो बारह महीने के लिए, फिर पाँच साल बनी। मतलब इंसान को उनके पूरे कार्यकाल मुंह जुबानी रटे हुए हैं, लेकिन वो बहन कुमारी मायावती जी के उसके मूर्ति को देख के उनको पहचान नहीं पाया कि बहन कुमारी मायावती जी।
अद्भुत, आश्चर्यजनक और अजूबा शहर लखनऊ के अंबेडकर पार्क में अभी हूं और मेरे पीछे दो स्टैचू आपको दिख रहा होगा। एक स्टैचू हमको समझ में नहीं आ रहा है किसका है, एक समझ में आ रहा है ये कांशीराम जी का है। कुछ लोग कहते हैं कि ये मायावती जी का स्टैचू है, जबकि जिंदा आदमी अपना मूर्ति नहीं लगाता है। फिर भी हम पढ़ने का प्रयास किए तो पता चला ये बहन सुश्री मायावती जी का स्टैचू है।
ये देखिए मायावती जी जिधर देख रही हैं वहीं पे जो है सब अनियमितता हुआ है और सिर्फ और सिर्फ 10 साल के अंदर इस पार्क की स्थिति ऐसी हो गई है कि किसी भी कोने में आप चले जाइए, इरेगुलर शेप में पत्थर रखा गया, रेगुलर शेप में पत्थर नहीं रखा गया।
अब हम नीचे उतर रहे हैं और आप देख सकते हैं, ध्यान से आप देखिए, ये सब चीजें देखिए, ये सब चीजें भरना होता है और सही ढंग से भरना होता है। भरा गया है, हालांकि आप देख सकते हैं कहीं-कहीं भरा गया है और कहीं-कहीं जो है ना ये इसमें जो भी चीज भरा गया है वो बारिश, वो, वो बारिश के समय में, धूप के समय में वो खत्म हो गया, आप देख सकते हैं।
अरे भाई, इतना तो मालूम होना चाहिए, मालूम होना चाहिए आपको भी कि जब कोई एक पार्क बनता है, जब उस सरकार रहती है तो उसका मेंटेनेंस वो करती है। फिर जब सरकार चली जाती है, जो वर्तमान वाली सरकार होती है उसकी वो ड्यूटी बनती है कि वो उसका मेंटेनेंस रखे। बहन कुमारी मायावती जी बाद अखिलेश यादव की सरकार आई, अभी योगी आदित्यनाथ की जी की सरकार चल रही है, इन इनका इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है ना कि वो उसका वो करें, मेंटेनेंस रखें। और कुछ हो ही नहीं रहा ना ना टाइल्स चटक रही हैं वहाँ की वो हो रही, तो मैं बहन कुमारी मायावती जी की क्या, क्या गलती है उसमें? आपने नहीं रखा। अगर आप भी मोटरसाइकिल खरीदे तो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है ना कि आप उसकी सर्विसिंग कराएं। कोई और सर्विसिंग कराएगा नहीं आके, कंपनी वाला खुद तो आएंगे नहीं कह रहे भाई सर्विसिंग करा लो, आपका टाइम हो गया है। आप कराएंगे ना जब आपको लगेगा हाँ यहाँ पे गड़बड़ हो रही है, यहाँ पे ख़राब हो रही है। तो इसमें बहन कुमारी मायावती जी की क्या गलती है भाई? ये सवाल तो जाके आप आदित्यनाथ जी से पूछिए, योगी जी से पूछिए कि भाई इतने साल से वो पाँच साल होने जा रहे हैं उनके कार्यकाल को, ऐसी हालत क्यों है उनके पार्कों की? बहन कुमारी मायावती जी के द्वारा जो पार्क बने उनकी हालत ऐसी क्यों है? फिर उसके बाद भी यहाँ पे बात ख़त्म नहीं होती, उसके बाद भी वो क्या कहते हैं कि बहन कुमारी मायावती जी ने अपने आ, पार्टी का चुनाव चिन्ह बनाया है, पार्टी का चुनाव चिन्ह सब जगह हाथी हाथी बना रखे हैं, उनका केस बता दिया। अरे भाई केस हुआ था, हाँ माना केस हुआ था, लेकिन इतना तो स्टडी करके आते, केस जीता कौन था? बहन कुमारी मायावती जी केस जीती थी। वो क्यों जीती? उन्होंने साफ साफ ये उसमें जो जो पार्टी का चुनाव का जो चुनाव चिन्ह है उसमें हाथी की सूंड नीचे है, हाथी की सूंड जो होता है वो नीचे है, लेकिन जो पार्क में जितने भी बने हुए हैं वो उनके हाथी की जो सूंड है वो ऊपर है, जो कि एक welcome के तरीके से लगी हुई है। जो हाथी की जो welcome मुद्रा होती है उसमें वो खड़े हुए हैं हाथी, मतलब वो स्वागत के पोस्चर में वो खड़े हुए हैं हाथी लाइन से, तो उनके हैं। और अगर
ये देखिए, ये पत्थर टूटा हुआ है। क्यों टूटा हुआ है? क्योंकि भ्रष्टाचार हुआ है। अगर ईमानदारी से काम हुआ रहता तो शायद ये पार्क इस लखनऊ का दशा और दिशा दोनों बदल देता, शायद एक पार्क। लेकिन कहीं नहीं तो कहीं राजस्थान का जितना रिजेक्टेड पत्थर था सभी पत्थर को लाके जो है इस पार्क में लगा दिया गया। अब मैं हाथी के बारे में कुछ बताने जा रहा हूं, आप लोग ध्यान से देखिएगा। उसके अलावा भी मैं कुछ चीजें दिखाऊंगा। यहाँ पे जितना भी साइड में जो ये लगा हुआ है ना, ये डिजाइन, ये हर जगह टूटा हुआ है। आप देखिए यहाँ पे, यहाँ पे ये टूटा हुआ है। अब समस्या क्या है कि ये उत्तर प्रदेश है, अजूबा प्रदेश है। यहाँ पे एक पार्टी की सरकार आती है तो वो साइकिल का रास्ता बनवाती है, दूसरे पार्टी की सरकार आती है तो वो हाथी का रास्ता बनवाती है, और तीसरे पार्टी की सरकार आती है तो चलो तुम लोग कुछ भी करोगे हम नाम बदल देंगे। ये देखिए लगातार हाथी है और उनसठ, साठ में से एक कम हाथी, उनसठ हाथी यहाँ पे बनाया गया है। और देखिए संजोग से मैं आप लोगों को हाथी के बारे में भी कुछ बताऊंगा और दिखाऊंगा। हाथी जो है वो शुभ माना जाता है, शुभ।
और हाथी इतना शुभ होता है कि बहुजन समाजवादी पार्टी की मायावती जी चार बार मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश की बनी थी। एक बार तीन महीने के लिए, एक बार सात महीने के लिए, एक बार ऐसे तेरह महीने के लिए और एक बार पाँच साल के लिए। जरा सोचिए। और हाथी की स्थिति देखिए यहाँ पे क्या है, आप देख सकते हैं। चुनाव आयोग से भी हम लोग विनती करना चाहते हैं कि हर साल जैसे इन हाथियों को ढक दिया जाता था वैसे इस साल भी ढक दिया जाए। अब देखिए यहाँ पे हाथी बना हुआ है, आप देख सकते हैं हाथी का सूंड टूट गया है। अब जरा सोचिए कि 10 साल पहले बना ये पार्क में जो हाथी बना हुआ है, अगर उसका सूंड टूट गया है तो जरा सोचिए कि इन सरकारों के द्वारा जो दूसरे चीजों का निर्माण होता होगा वो कितना ईमानदारी पूर्वक होता होगा। अब एक और चीजें मैं दिखाना चाहता हूं, आप देखिए हाथी का पेट थोड़ा बड़ा कर दिया गया है, देखिए नीचे तक पेट आ गया है, जबकि हाथी का पेट ऊपर तक ही होता है।
और फिर वो जो वहाँ पे गुजरात में जो मूर्ति बनाई गई उस पर भी तो जाके कुछ टिप्पणी करो। क्या वो क्या वो गलत है? अगर कोई इंसान अपने आइडल का म्यूज़ियम बनाता है या फिर उनकी मूर्ति बनाता है तो ये तो बहुत गर्व की बात होती है। तो ये बात तो सवाल आप जाके मोदी जी से भी करिए ना कि उन्होंने क्यों गुजरात में बनाया वो। अगर बहन कुमारी मायावती जी गलत हैं, उन्होंने अंबेडकर जी की बनाया, कांशीराम जी का बनाया, ज्योति ज्योतिबा राव फुले का बनाया है, अगर वो गलत हैं तो ये सवाल तो मोदी जी से पूछे कि उन्होंने गुजरात में इतनी बड़ी ज़मीन क्यों बनाई, इतना खर्चा क्यों करा। नीचे कमेंट्स में लिख के ज़रूर बताइएगा हम लोग को कि क्या ये जो मैं कह रही सही है कि नहीं है। ये सवाल मोदी जी से ही पूछिए आप सब लोग कि अगर बहन कुमारी मायावती जी गलत हैं यहाँ पर तो मोदी जी भी तो गलत हैं, सारा पैसा खर्चा कर दिया वहाँ पर।
दलितों की बात करने वाले लोग जब दलितों का हक मारते हैं ना तो दर्द होता है। आप देख सकते हैं जहाँ पे मैं बैठा हूँ वहाँ पे घास उग रहा है, देखिए ध्यान से यहाँ पे देखिए, और धीरे धीरे पत्थर पे घास उग जाएगा। तो ये कारनामा जो है ना इस देश के अद्भुत नेता ही कर सकते हैं जो
हमें बहुत सारी हाथियाँ देखने को मिली और सुंदरता है हाथियों में और बुद्ध भगवान की मूर्ति भी देखने को मिला यहाँ पे।
हाथियों में सुंदरता है।
और फर्स्ट टाइम आए हैं हम, वैसे यहाँ के लोकल नहीं है, हम घूमने आए थे तो सोचे थोड़ा घूम लें यहाँ पे।
अच्छा ये बताइए हाथियों में क्या सुंदरता है? पेंट उसका झर रहा है, सूंड उसका टूट गया है, दांत उसका टूट गया है, सुंदरता है क्या? पेट उसका बड़ा कर दिया गया, क्या सुंदरता है?
नहीं, पेट बड़ा किया हुआ है, क्या रीजन?
पेट बड़ा है, सूंड टूटा हुआ है, सुनिए सूंड टूटा हुआ है, दांत टूटा हुआ है।
हाँ, क्या रीजन है ये तो नहीं। हाँ, वो टूटा हुआ है, दांत भी टूटा हुआ है।
क्या दस साल पहले बना हो इस पार्क में सूंड दांत टूट जाना चाहिए?
नहीं नहीं, ये तो पत्थर है, लॉन्ग लाइफ का चीज है।
पत्थर चलना चाहिए ना लॉन्ग लाइफ।
हंड्रेड साल तो इसकी गारंटी गारंटी होती है। घर में लोग लगाते हैं, घर टूट जाता है, पत्थर वैसे ही रहता है।
तो इन हाथियों के नीचे बैठकर बहुत सारे लोग फोटो शूट कराते हैं, बहुत सारे लोग आते हैं, बैठते हैं। कब हाथी का मुंडी ऊपर से नीचे गिर जाएगा आपके मुंडी पे, उसके कोई गारंटी नहीं है। रहने के बावजूद भी अपना स्टैचू लगवा दिया वहां पे।
जबकि इस देश में ज़िंदा नेताओं का जो है स्टैचू नहीं लगता है। तो उत्तर प्रदेश के लोगों ने 2012 में समझा कि मायावती जी शायद हमें छोड़ के चली गई, क्योंकि हर जगह उन्होंने अपना मूर्ति लगवा दिया। तो 2012 में जो है मायावती जी की सरकार भी चली गई, लेकिन सच्चाई यह है कि मायावती जी अभी भी हैं, ज़िंदा ही है, लेकिन उनका हाथी का जो सूंड है ना, वो कहीं कहीं टूट रहा है तो कहीं कहीं हाथी का दांत टूट रहा है।
इस इस वीडियो पे आपका क्या राय है, नीचे हमें कमेंट्स में ज़रूर लिख के बताइएगा। और अगर आप लोग जानना चाहते हैं मायावती बहन जी के बारे में, उनके जो बीएसपी पार्टी से पहले की उनकी जीवन के बारे में जानना चाहते हैं, उनकी बायोग्राफी जानना चाहते हैं, नीचे कमेंट्स में मुझे ज़रूर लिख के बताइएगा। फिर मैं जल्दी नई वीडियो से आऊँगी जहाँ पे मैं बताऊँगी बहन कुमारी मायावती जी का सफ़र, तो कैसे वो एक मिडिल क्लास फैमिली से बीएसपी पार्टी तक वो आई। आप सबका बहुत धन्यवाद और इस वीडियो को लाइक करे बिना मत जाइएगा और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा।
सब्सक्राइब करें आपके अपने चैनल Samta Awaaz TV को, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें सबसे पहले हमारी वीडियो देखने के लिए।